हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो अभी सुबह का साढ़े छः हो रहा है और आज उठ तो गए थे लेकिन आज बेड छोड़ने का मन नहीं कर रहा था। रीज़न ये था कि जीसू कल चला ही गया है, जैसा पता है आप लोगों को, लेकिन उसकी ट्रेन इतनी लेट है। वैसे तो <laughs> स्टार्ट में ही लेट में चली थी, लेकिन हम लोग को ये उम्मीद था ना कि सुबह चार बजे तक पहुंच जाएगी, क्योंकि उसके चार बजे ही राइट टाइम थी। लेकिन पहुंचा कब है, साढ़े नौ दस बजे के लगभग पहुंचा है। तो जीसू का कॉलेज भी आज मिस हो गया, तो हम लोग वही सब टेंशन में लगे हुए थे। और चार बजे से ही हम लोग जागे थे कि वो उठ जाए तो जैसे ट्रेन पहुंच जाएगी तो हम लोग उसको जगा देंगे और वो चला जाएगा। तो थोड़ा सा टेंशन तो हो ही जाता है, जबकि जीसू ना अब है कि उसको आदत हो गई है तो आना जाना कर लेता है, लेकिन फिर भी माँ बाप हैं तो थोड़ा बहुत टेंशन हो ही जाता है। तो चाय वाय पी चुके हैं और जिया चली गई है स्कूल। और यहाँ पर हम मैं कल के बाद समझ लीजिए आज जीसू के रूम में आए हैं और वैसे ही फैला हुआ था, कल कुछ भी नहीं किए थे जब गया ना, तो उसके बाद फिर कुछ मन ही नहीं किया। तो ये बेड ना वैसे ही कल ही से फैला हुआ था और बस आज अगर काम <laughs> स्टार्ट नहीं करते तो अच्छा भी नहीं लग रहा था कि हाँ अरे काम तो स्टार्ट करना, अपना जो डेली रूटीन है वो तो इंसान करेगा ही करेगा ना। तो मेरा बस डेली रूटीन स्टार्ट हो चुका है। ये दूध लेकर आ चुके हैं, इनका भी डेली रूटीन स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ से बेड वोड ठीक करके अब ये जो वेलकम है ना, अब तो जीसू आया और जीसू चला भी गया, तो इसको भी हटा ही देते हैं, फिर नेक्स्ट बार काम आएगा। और जब जीसू आया था ना तो अब की बार जैसे कि वेलकम लगा, फिर केक आया, तो जब वो खा लिया केक को तो जिया कह रही है कि भैया ये मत सोचिएगा कि जैसे इस बार आप आए तो आपका वेलकम हुआ, केक वोक मिला, कि अब ये नहीं कि जब जब आएंगे तब मिलेगा, पहली बार था इसी <laughs> इसीलिए वेलकम हुआ था, केक मिला था। तो ये आ चुके हैं जैसा कि आप लोग देख चुके हैं। तो बस अब इनको नाश्ता दे, दे देते हैं। और आज होने वाला है किचन का मेकओवर। ये जो मेकओवर है ये उसी दिन हो जाता जिस दिन पूरा डीप एकदम क्लीनिंग हुआ था उसी दिन हो जाता, लेकिन रीज़न बस यही था कि जीसू का ध्यान लगा हुआ था, फिर जीसू आने वाला था तो हम लोग को लगा कि अब आ जाए और उसके बाद जब वो चला जाएगा ना तो उसके बाद हम लोग करेंगे। तो आज हम लोग करने वाले हैं। तो बर्तन वर्तन सब कुछ पहले धो लेते हैं और इधर का पूरा साफ करके और इसको ना स्लैब को सुखा देंगे और तब अपना करेंगे। तो मेकओवर से पहले भी ना अपना <laughs> इंसान का तैयारी करना तो ज़रूरी है ना। तो बर्तन रात का भी था, रात में कल कल कुछ काम ही नहीं हुआ था और कल ना मैं खाना भी नहीं बनाई थी रात में, इसलिए क्योंकि बहुत सारा चीज़ था। पहली बात तो छोले था और जो सुबह बनाए थे दाल चावल वो था, कुछ कोई खाना ठीक से खाया नहीं था, तो सब कुछ था, इसीलिए कल रात में कुछ भी नहीं बना था।
तो बर्तन वर्तन भी सब कुछ पड़ा था। <laughs> आज मैं कितनी उससे बोल रही हूँ, लेकिन कभी कभी ना हो जाता है, ये नॉर्मल सी बात है, ऐसा नहीं है कि हाँ रोज़ तो इंसान का वही रूटीन चलता है, लेकिन कोई कोई दिन ऐसा होता है ना कि मन नहीं करता है, थोड़ा रूटीन को चेंज करने का मन करता है, ये कह सकते हैं। तो ये पाव लाए हुए थे, कल ही से लाए थे, कल की परसों लाए थे कि जीसू खा लेगा, लेकिन यही सब इतना इतना चीज़ बन गया ना, तो वो जो पाव है वो रखा ही रह गया। तो अभी चाय बना दिए हैं, चाय और बन हम लोग खाएंगे और उसके बाद ये बोले ना कि चलो घर चलते हैं, लेकिन अभी ना ध्यान लगा हुआ है कि जीसू की ट्रेन के ऊपर कि कितने बजे पहुंचाएगी। पहले तो हम लोग का ये था कि अगर वो नौ बजे तक भी अगर अपने कॉलेज पहुंच जाएगा ना तो वो चला जाएगा, लेकिन नहीं पहुंच पाया। दस बजे सवा दस बजे तो ऐसे ही उसकी ट्रेन ही हावड़ा पे उतरी, फिर वहाँ से एक घंटे का रास्ता है तो कॉलेज तो जाना, और ऊपर से बारिश बहुत हो रही थी तो उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा। तो ये बैठे थे फ़ोन पर अपना देख ही रहे थे और ये मुझे ना पहले ही बोले थे कि चलो घर, बाद में आके झाड़ू लगाना, लेकिन फिर हम सोचे कि जब बैठे हैं तो झाड़ू लगा लेते हैं।
तो डांट खा खा के हम तैयार हो चुके हैं घर जाने। हम सोचे ना कि ये बैठे थे तो हम कहे लाओ जल्दी से झाड़ू लगा ले, जैसे ही झाड़ू लगा रहे थे तैसे ये गुस्सा आने लगे। तो झाड़ू लगा चुके हैं, बस आके ना अब खाना बनाना। कैसे।
तो हम लोग घर से आ चुके हैं और इधर का देखिए तो पूरा जो एरिया है इधर खाली कर चुके हैं, बर्तन वर्तन सब कुछ धो के गए थे, तो बस आने के बाद काम स्टार्ट करना था। और ये जो स्लैब है इसको एकदम सूखा हम लोग को चाहिए था, आ, इसीलिए पूरा करके तब गए थे। लेकिन अभी भी ना कहीं कहीं ऐसा है कि पानी था, अब कितना भी है तो इतना जल्दी तो नहीं सूख पाएगा ना, तो इसीलिए ये पहले सुखा रहे हैं और उसके बाद करेंगे। तो ये देखिए आ गया है वॉल स्टिकर, जो कि ये ना स्लैब के लिए है। अभी पता नहीं कि कैसा है क्योंकि आ, मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था। ये वाला जो है ना ये हम लोग फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं और गैस के जब नीचे काम करेंगे ना तो थोड़ा सा वो रहता है कि क्योंकि उतना एरिया काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो कहीं ऐसा ना कि हीट से कुछ प्रॉब्लम हो, तो ये सोच रहे थे। और जीसू अपने कॉलेज पहुंच चुका है तो वही उससे वीडियो कॉल पे बात हो रही थी। तो चलिए फिर लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या किए ना, पहले कट कर करके और उसके बाद लगाएंगे और नाप के ही हम लोग मंगाए थे। जैसे कि इसमें ना जब भी कभी आप ऑनलाइन ये वॉल स्टिकर जब मंगाएंगे ना, एक वॉल पेपर मंगाएंगे, स्टिकर कह लीजिए पेपर कह लीजिए <laughs> तो जो भी है, तो इसको ना इस पर साइज़ लिखा रहता है और आप अपने स्लैब का साइज़ नाप लीजिए और उसके बाद इसको मंगा लीजिए। तो हम लोग दो बंडल मंगाए थे, यानी कि एक बंडल ना दो सौ का पड़ा है और हम लोग दो मंगाए थे, तो दो में एकदम बढ़िया था, पूरे साइज़ का था, लेकिन अभी आप लोग को पता चलेगा कि आखिर हुआ क्या, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो हम लोग काट काट के और इसको लगा रहे हैं और इससे क्या होता है ना कि फिनिशिंग अच्छी आती है और जो आपका ये जो वॉल पेपर है ना ये ख़राब नहीं होगा, इसीलिए नाप के और कट कर कर के लगाइए। हाँ, और एक चीज़ और कि ये जो वॉल पेपर है ना ये चूना पे या तो जैसे कि ऐसे जो वॉल होती है ना उस पर नहीं चिपकता है, सिर्फ और सिर्फ टाइल्स या पत्थर पे ही ये चिपक रहा था, जो कि हम लोग को नहीं पता था। हम लोग उसको चिपकाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन ये चिपका नहीं। तो ये आपका सिर्फ सिर्फ टाइल्स के लिए है, पत्थर के लिए ऐसा है, या तो बहुत ज़्यादा जब ना चिकना उकना रहेगा मेरे ख्याल से तब के लिए है, क्योंकि वो जो सामने में जो सिंक का वो था ना उस पर नहीं चिपक रहा था, इसीलिए, ठीक है। तो यहाँ पर एक जो बंडल है ना वो हम लोग खोल चुके हैं, वो लगा चुके हैं और उसका कुछ पार्ट बचा हुआ भी है, ऐसा नहीं कि पूरा ही लग गया, तो अभी बचा हुआ है। लेकिन हम लोग सोचे ना इधर का जो लंबा सा जो एरिया है ना उसको एक ही उसमें पूरा कर देते हैं, तो जैसे कि बार बार ना कट कट नहीं करना पड़ेगा, तो इसीलिए, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए लगा देते हैं। और ये वाला जो जो पेपर है ना ये बहुत ही ज़्यादा पतला है, प्लास्टिक है, और जो हम लोग पहले लगाए थे ना वो थोड़ा सा मोटा मोटा था, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा पतला है और अच्छे से ना जैसे कि चिपक जाता है, इसमें एयर ज़्यादा नहीं वो लगता है अगर इसको सलीके से लगाएंगे तो। बहुत ही अच्छे से पूरा एकदम चिपक जा रहा था। पहले मैं कोशिश कर रही थी, फिर ये बोले ना कि लाओ हम कर रहे हैं और तुम इधर से खींचो। दो लोगों की हेल्प से ही लग सकता है, एक लोग से नहीं लग सकता, क्योंकि ये ना आपस में ही चिपकने लगता है। फिर एक बार जब वो चिपक जाता है तो फिर आप लाख कोशिश कर लीजिए तो वो नहीं निकलता। तो यहाँ पर मैं ना इधर से नीचे से खींच रही हूँ और ये बस उसको ना बैठाते हुए जा रहे हैं और बहुत ही अच्छे से बैठा था, इसमें कहीं पे भी एयर नहीं था। अगर ध्यान से करेंगे तो कि है कि एयर नहीं, और अगर एयर आ जाता है ना तो उस जगह पे क्या होता है ना कि फटने लगता है, इसीलिए थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और जब भी लगाइए ना तो उसको देखिए ये कितने अच्छे से दबा दबा के ना, अगर कहीं एयर है तो वो भी बैठ जाता है, तो उसको ऐसे करके उसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए तो ये वाला जो सेकंड वाला है ये पूरा वहाँ तक अच्छी तरीके से पहुँच चुका है और देखने में कितना अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, जैसे लग रहा है ना कि ये मार्बल वाला जो है ना वैसा हो गया है। तो पूरा किचन का लुक ही एकदम से चेंज हो गया था, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और बाकी तो अब यूज़ जब कर, करेंगे तब पता चलेगा कि कैसा है, सही है कि नहीं है, लेकिन फ़िलहाल के लिए बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसका एक दो कलर और था, अगर आप चाहें तो वो भी ले सकते हैं। और मुझे प्राइस के हिसाब से बहुत सही लगा। अगर आप किचन का makeover करना चाहते हैं, कम बजट में makeover करना चाहते हैं, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। और चाहे तो रेक वोक में भी लगा सकते हैं, रेक में लगा लीजिए।
तो काफ़ी अच्छा था। तो यहाँ पे अब क्या है कि हम लोग को कट कर कर के ही लगाना पड़ेगा, क्योंकि अब क्या है ना कि उधर आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा लंबा स्पेस नहीं है और थोड़ा-थोड़ा करके ही अब इसको पूरा सेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये नाप के काट रहे हैं और अब क्या हो गया <laughs> लास्ट में जो हम लोग लगा रहे थे ना, तो हुआ ये कि उधर कोने में मैं नहीं पहुँच पा रही थी, एक ही लोगों से होने वाला था। तो जैसे ही ये कर रहे थे ना तो वो छूट गया और आपस में ही चिपक गया, जिसकी वजह से वो निकला ही नहीं फिर, तो थोड़ा सा कम पड़ गया, जबकि एकदम साइज़ का था और अगर वो नहीं बिगड़ता ना तो एकदम साइज़ का था। लेकिन अब हम लोग को एक और मंगाना पड़ेगा, वो कहीं और भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए मंगा लिए। और बाकी जब हम लोग वो मंगा लेंगे फुल एकदम पूरा हो जाएगा और उसके बाद आप लोगों को फुल लुक भी दिखाएंगे। तो इसको लगाने उगाने में ना कूड़ा वूड़ा बहुत ज़्यादा हो गया, तो बस मैं वही सब बटोर उटोर के कूड़ा फेंकने के लिए चली गई। और चलिए आप लोगों को एक बार किचन दिखा देते हैं। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। थोड़ा बहुत मेकओवर होते रहना चाहिए और कम पैसे में अच्छा खासा मेकओवर हो गया। अभी जब पूरा लग जाएगा ना तब और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। आई होप कि आप लोग को अच्छा लगा।